अब pitch report देखते हैं। इस वेन्यू के ऊपर 2021 में लास्ट टी ट्वेंटी मैच खेला गया था, करीबन तीन साल पहले। किसका मैच था वो? ये दोनों सेम टीम्स का ही मैच था। ऑस्ट्रेलिया वर्सेस न्यूजीलैंड का मैच था, सात मार्च को खेला गया था 2021 के अंदर। और उसमें देखो क्या हुआ था, जो टीम पहले बैटिंग करने आती है 142 बनाती है आठ विकेट के नुकसान पे। फिर जो टीम चेस करने आई वो 15.3 ओवर्स के अंदर टारगेट चेस कर गई, सात विकेट से जीत दर्ज करती है। एक सौ छप्पन बना छह विकेट के नुकसान पे, चेसिंग टीम 106 पे रुक गई। मतलब बहुत साधारण स्कोर होता है ये 156 आज के टाइम पे टी ट्वेंटी फॉर्मेट के अंदर। 208 बना चार विकेट के नुकसान पे, चेसिंग टीम 144 पे सिमट गई। एक सौ पैंसठ बना, चेसिंग टीम एक सौ पैंसठ बना पाई। इससे पहले 176 बना, चेसिंग टीम यहाँ पर 155 बना पाई। 219 बना, चेसिंग टीम 139 बना पाई। तो जो पिछले यहाँ पे पांच मैचेस खेले गए हैं उनके अंदर चार मैचेस बैटिंग फर्स्ट करते हुए जीते गए। ये चीज आपको ध्यान रखनी है। और न्यूजीलैंड का होम ग्राउंड है, पंद्रह में से नौ मैचेस यहाँ पर जीती है ये। ऑस्ट्रेलिया यहाँ पे चार में से तीन मैच जीती, इनका भी बहुत अच्छा रिकॉर्ड है। और इस वेन्यू के ऊपर प्रति ओवर आठ के आसपास रन बनता है, ठीक है, ये चीज आपको ध्यान रखनी है। और इस वेन्यू पे जो लास्ट मैच खेला गया था ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड का, उस मैच में सात विकेट पेसर का था और चार विकेट स्पिनर्स के थे। विकेट कॉलम को समझते हैं, इससे आपकी कहानी बहुत ज्यादा सुलझ सी जाएगी। पिछले पांच मुकाबलों के अंदर पेसर्स ने छत्तीस विकेट निकाले, देख सकते हैं आप। पहली पारी में उन्नीस, दूसरी पारी के अंदर सत्रह। राइट आर्म पेसर्स का उनतीस, लेफ्ट आर्म पेसर्स का सात विकेट है। स्पिनर्स की बात करते हैं तो चौंतीस विकेट है, पहली पारी के अंदर पंद्रह, दूसरी पारी के अंदर उन्नीस। तो भाई साहब यहाँ पे स्पिनर्स थे ना, चाहे आप देख लो ईश सोढ़ी, एस्टन एगार ने यहाँ पे छह विकेट निकाला था चार तीन चार साल पहले। तो जो स्पिनर्स होते हैं ना वो विकेट्स निकालते हैं आके इस वेन्यू पे। पता नहीं ऐसा क्या करिश्मा है इस विकेट के ऊपर। ड्रॉप इन पिच होती है जहां पर थोड़े से बॉल स्पंजी स्टिक करके आती है, रुक के आती है। ऑफ स्पिनर्स का दो, लेग स्पिनर्स का अठारह और लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर्स का चौदह विकेट। तो लेग स्पिनर्स और लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर्स की बहुत अहमियत रहेगी। दो वर्ल्ड क्लास आपको ऐसे बॉलर्स दिखते हैं, एक तरफ जैम्पा एक तरफ सैटनर है। सोढ़ी का भी कमाल का स्पेल रहा है इस वेन्यू के ऊपर, स्टैट्स देखिएगा आप उसके। तो लास्ट टाइम ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड की जब सीरीज हुई थी तो पिच यहाँ पर इस तरह से दिखी थी, आप देख सकते हैं। दिख रही है आपको लेफ्ट साइड वाली पिच, जूम करूँ इसको मैं, <clears throat> ये देखो आप, इस तरह से पिच दिखी थी लास्ट टाइम। ये स्टेडियम का व्यू है। इस स्टेडियम के आसपास आपको पोर्ट दिख जाता है, जी हाँ बंदरगाह है, इस वजह से ये स्टेडियम जस्ट एक नदी के पास पड़ता है, दिख रहा होता आपको। ये देखो क्या व्यू है भाई साहब, स्काई स्टेडियम। कैसे लगी pitch report? वेदर फोकास्ट एकदम क्लियर है। चैनल पे न्यू सब्सक्राइब कर लो, घंटी बटन दबा दो। और कितना स्कोर बन रहा है आपके हिसाब से पहली पारी में, मेरे को कमेंट करके बता देना।